साथियों, Congress के नेताओं का सपना सिर्फ अपना अपना परिवार है, जबकि मोदी अलग मिट्टी से बना हुआ है। आप ही मेरे परिवारजन है और इसलिए मेरे लिए तो आपका सपना ही ये मोदी का संकल्प है। आपकी हर चिंता मोदी की चिंता है। कोरोना के रूप में 100 साल की सबसे बड़ी आपदा मानवता पर आई। देशवासियों का जीवन बचे इसके लिए हजारों करोड़ रुपए मुफ्त खर्च करके मुफ्त टीकाकरण कराया। Congress के राज में गोदामों में अनाज सड़ता था और गरीब भूखे मरता था। मैंने गोदामों के दरवाजे गरीब के लिए खोल दिए, अन्न के भंडार खोल दिए। आज देश में दुनिया के इतिहास की सबसे बड़ी मुफ्त राशन की योजना चल रही है। 80 करोड़ लोगों को 3 साल से उनकी थाली भरने का काम मोदी कर रहा है, उसका चूल्हा बुझने नहीं देता है। और ये दिसंबर में योजना खत्म होने वाली थी, लेकिन आपके आशीर्वाद से और Deogarh की भूमि में आया हूं, तब मैं कहना चाहता हूं, मैंने संकल्प कर लिया है कि इसे 5 साल और बढ़ाऊंगा, 5 साल और मुफ्त राशन पहुंचाऊंगा। देश के इतिहास में पहली बार किसानों के लिए पीएम किसान सम्मान निधि से योजना बनी। अभी तक पौने तीन लाख करोड़ रुपए किसानों के बैंक खाते में जमा हो चुके। पौने तीन लाख करोड़ रुपया किसानों के जेब में गए हैं। Rajasthan भाजपा ने इसे डबल इंजन यानी 12,000 रुपया करने का संकल्प लिया है। अब 6,000 होकर के 12 हो जाएगा। साथियों, मोदी अपना घर बनाने के लिए नहीं, बल्कि देश के गरीब, मध्यम वर्ग, दलित, ओबीसी, आदिवासी का घर बनाने के लिए निकला है। मेरे जीवन का ये बड़ा बहुत संतोष है कि आज जब भगवान राम का अपना घर बन रहा है तो साथ साथ 4 करोड़ से अधिक गरीब परिवारों के भी पक्के घर बन रहे हैं। ये Congress की सरकार ने रोड़े अटकाए हैं, लेकिन भाजपा सरकार बनते ही हर गरीब को पक्के घर मिलना शुरू हो जाएंगे। हम 100% लाभार्थी को हर योजना से जोड़ने के लिए लक्ष्य पर काम कर रहे हैं। बहुत ही जल्द एक मोदी की गारंटी वाली गाड़ी आपके यहां भी आएगी। अभी हिंदुस्तान में जहां चुनाव नहीं है वहां मोदी की गारंटी वाली गाड़ी घूम रही है।
और हर घर जाकर के, हर मोहल्ले में जाकर के जो जो योजनाएं हैं, अगर किसी को नहीं मिली तो खोज करके उसकी सूची बना रहे हैं ताकि उनको योजनाएं पहुंचा सके। ये काम मोदी की गारंटी करती है। उसे दफ्तर के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे, सरकार खुद जाएगी। इस गारंटी वाली गाड़ी में ही आप इन योजनाओं से जुड़ सकते हैं।